कॉपर की ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। मार्केट जो है बहुत लगातार पाँच छह सेशन से डाउन ट्रेंड में था और अपने सपोर्ट के आसपास आके अभी रुक गया है। तो आने वाले दिनों में क्या डायरेक्शन हो सकती है और इंटरडे में कहाँ आपको बाय करना है, कहाँ के टारगेट अचीव हो सकते हैं, इस वीडियो में पूरा सीखेंगे तो वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट आयुष अग्रवाल और आप देख रहे हैं स्मार्ट ट्रेडिंग एकेडमी। अगर अभी तक इस चैनल पे आप न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। इस चैनल पर आपको कमोडिटी से रिलेटेड, स्टॉक मार्केट, ऑप्शन से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता है, लाइव एनालिसिस। अब चलते हैं वन आवर के चार्ट पे। वन आवर के चार्ट पे अगर हम देखें तो वन आवर के चार्ट पे कॉपर ओवरऑल अभी भी बियरिश है, लोअर लोस फॉर्मेशन दे रहा है और बियरिश चैनल में ट्रेड कर रहा है। बियरिश चैनल में ट्रेड करते हुए आप देखो एक सपोर्ट के आसपास आके यहाँ पे रुक गया और एक हैमर काइंड ऑफ पैटर्न बनाया जो कि एक बुलिश पैटर्न है। और ये hammer kind of pattern support पे बना है तो एक इसकी रिलायबिलिटी और बढ़ जाती है। इचिमोको टूल हम लगा के देखें तो आप देखो बियरिश ट्रेंड में ओवरऑल इस क्लाउड से नीचे ट्रेड कर रहा है सभी लाइंस, तो ओवरऑल बियरिश है। और अगर आपको यहाँ पे एक पिक्चर में ये दिखाऊं कि ये जो पुराना ये लाइन थी ग्रीन कलर की जहां से ये उठा था इस तरीके से, तो देखो वहीं के आसपास इसने एक फॉर्मेशन हैमर की दी है। तो उम्मीद है यहाँ से एक बार को छोटा मोटा ये बाउंस लेके दोबारा सात सौ तिरसठ रुपए के आसपास आके रुक सकता है। तो उसमें टाइम लगेगा अभी आने में, एकदम तो नहीं आएगा आज, जब तक कोई बड़ा डेटा इफेक्ट नहीं करता मार्केट को। तो हैमर बनाया इसने वन आवर के चार्ट पे और एक बुलिश कैंडल क्लोज हो गई जिसमें वॉल्यूम भी है अगर आप ध्यान से देखें। इचिमोको टूल मैं यहाँ पे हटा देता हूँ तो थोड़ा सा और पिक्चर क्लियर होगी। तो ओवरऑल बुलिश है। तो पोजिशनल ट्रेडर अगर वन आवर को देखते हुए बाय कर रहे हैं तो यहाँ पे बाय बनेगा, स्टॉप लॉस इसके नीचे का रहेगा, टारगेट आप इस लेवल तक के आप देख सकते हैं। ये भी यहाँ से सप्लाई बढ़ी थी तो दोबारा यहाँ से सप्लाई बढ़ सकती है। तो ये लेवल जो रहेगा लगभग सात सौ तिरसठ, सात सौ सत्तर रुपए तक के लेवल आपको आने वाले दिनों में दोबारा देखने को मिल सकता। जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट क्या रहेगा मैं वो भी मेंशन कर रहा हूँ। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा 757 से 760 रुपीस की एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रेंज है। कोई एग्जैक्ट लेवल नहीं होता, रेंज होता है। जब भी इस रेंज में आएगा वहां पे आप प्राइस एक्शन देख के बाई की पोजीशन बना के चलें तो बेहतर रहेगा, वहां पे आपका लो रिस्क रहेगा। आप कहीं भी अभी बना लोगे, अगर पोजिशनल तौर पे बना रहे हो तो रिस्क ज्यादा रहेगा। इंटरडे के भी लिहाज से मैं आपको बताऊं, अगर मैं फिफ्टीन मिनट्स चार्ट पे चलूं, फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट पे क्या हो रहा है, इसने ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया बहुत अच्छे लेवल से, वहीं से बाउंस हुआ जो अभी मैंने आपको बताया। वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गया और उसी रेंज के आसपास आके वहीं से ये बाउंस हुआ। अब की बार दोबारा अगर ये रिट्रेस करेगा, आप देखो यहाँ से selling pressure, selling pressure, selling pressure, hammer kind of pattern बना रहा है। दोबारा इस रेंज में यहाँ तक आता है और दोबारा यहाँ से निकलता है तो वहां पे आप अपनी बाई की पोजीशन बना के चले। टारगेट रखें सेवन सिक्सटी सिक्स, सेवन सेवेंटी रुपए तक के टारगेट इंटरडे में भी देखने को मिल सकते हैं अगर मोमेंटम आ जाता है। कॉपर आने वाले दिनों में अगर सेवन फिफ्टी सेवन रुपीज से भी नीचे उतर जाता है, सपोज कोई रेड कैंडल का बना देती है, जिसकी ओपनिंग भी नीचे है, क्लोजिंग भी नीचे। तो नीचे की तरफ लेवल्स फिर आने वाले दिनों में आपको 750, 745 के भी देखने को मिल सकते हैं, बट अभी उतना बियरिश नहीं लग रहा, मुझे लग रहा है अभी इस रेंज में ही रहेगा, यहाँ पे घूमता रहेगा इस तरीके से, ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, तो काफी क्योंकि टूट चुका पिछले पांच से छह ट्रेडिंग सेशन में। और इलियट वेव की बात करूं, इलियट वेव के एनालिसिस के बाद भी जो मुझे लग रहा है यहाँ से ये थोड़ा सा बाउंस यहाँ से लेगा ऊपर की तरफ। तो ये था कुछ एनालिसिस। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करिए। Thank you so much for watching this video.
It's not a game, it's a rage thing.